नमस्कार किसान भाइयों, हम यहाँ पर फूलों की खेती का वीडियो बनाने आए थे, लेकिन हमने यहाँ पर सर से संपर्क किया तो सर ने बताया कि ये पहले टमाटर की खेती भी करते थे, जिनमें इनको कृषि विभाग द्वारा सम्मानित भी किया, यानी कि ये काफ़ी अच्छा काम करते थे। तो ये किस तरीके से टमाटर का प्रोडक्शन लेते थे, तो इसके बारे में भी हम सर से जानकारी लेना चाहते हैं।
जी सर, मेरा नाम प्रकाश चंद्र जाट है, गांव मलुकदास खेड़ी है, तहसील डुंगला है, जिला चित्तौड़गढ़ है।
जी। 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 तो सर, हम यहाँ पर आए तो थे फूल की खेती का वीडियो बनाने के लिए, लेकिन आपसे मिलकर जाना कि आपने टमाटर की खेती भी काफ़ी बढ़िया तरीके से की है और आपको कृषि विभाग से सम्मानित भी किया गया है। तो आपको कृषि विभाग ने कब सम्मानित किया और क्या सम्मान आपको मिला है?
सर जी, मेरे को उत्कृष्ट कृषक का पुरस्कार मिला 25,000 रुपये का, जिले में प्रथम स्थान मिला था सन अपने 2021 में।
जी। जी। जी।
और इससे पहले मेरे ये बड़े पापा हैं, तो इनको भी कृषि से सम्मानित किया गया है।
जी। जी।
इनको भी पुरस्कार करीबन 6, 7, 8 साल पहले इनको भी पुरस्कार मिला है।
जी। तो आपने जो टमाटर की खेती की है तो वो लगभग कितने एरिया में की है, उसमें लागत कितनी आई और क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, तो इसके बारे में पूरे डिटेल से हम किसान भाइयों को जानकारी देना चाहते हैं। तो सर, एक बार आप बताइए कि आपने टमाटर की जो प्रोडक्शन लिया है वो कितने एरिया पे लिया है?
सर जी, मैंने 1 बीघे की टमाटर की खेती की करीबन 3-4 साल तक।
जी।
तो मैंने 1 बीघे से करीबन 250 से 300 क्विंटल टमाटर निकाले।
जी।
मैंने पूरा पूरा वैज्ञानिक तरीके से खेती की थी।
जी।
उसमें ड्रिप लगाई, उसमें मल्चिंग सिस्टम सेट किया, बांस लगाकर पूरे पौधे को ऊपर तक बांधा।
जी।
पूरे सिस्टमेटिक तरीके से मैंने वैज्ञानिक खेती की थी।
जी। तो इसमें आपको शुरुआत में लागत कितनी आई थी?
औसत पूरे फसल की जो लागत होती है 1 बीघे की, वो करीबन 40 से 50 हज़ार की लागत आती है।
जी। जी। और इसमें मुनाफा कितना है लगभग?
मुनाफा तो सर भाव के ऊपर डिपेंड करता है।
जी।
250 से 300 क्विंटल जो टमाटर निकले हैं वो करीबन अगर 10 रुपये के किलो के हिसाब से बिके तो 2.5 से 3 लाख रुपए बनते हैं, और 20 से बिके तो 4-5 लाख के बनते हैं।
जी। जी।
पर औसत जो है वो 2-2.5 लाख रुपए हो जाते हैं।
जी। तो अब आप शुरुआत से बताइए कि जो प्रोसेस है इस खेती की, टमाटर की जो बिजाई है वहाँ से लेकर तुड़ाई तक, वो क्या क्या प्रोसेस रहती है, उसमें कब कब कितने कितने खर्चे आते हैं और किसान भाइयों को क्या क्या सावधानियाँ रखनी पड़ेगी?
शुरुआत में तो करीबन 5-6 हज़ार रुपये का जो बीज आता है, 5,000 रुपये समथिंग अच्छी कंपनियों का जो बीज आता है F1 variety वाला, उसकी नर्सरी तैयार करनी पड़ती है।
जी। जी।
फिर इधर 20-25 दिन का जब नर्सरी तैयार हो जाती है तो उधर खेत तैयार करके उसमें डोले लगा के उसके ऊपर ड्रिप की बिछाई करके, फिर उसके ऊपर मल्चिंग बिछा के मल्चिंग में छेद करके, फिर उसमें पौधे लगा के, जब पौधे थोड़े बड़े होने लग जाते हैं तो उनमें बांस लगा के, बांस के फिर आड़े तार बांध के उनको फिर हर एक पौधे की जो जो पौधा बड़ा होता जाता है उस टहनी को ऊपर लेनी पड़ती है।
जी। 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 जी।
जो जो पौधा बड़ा होता है वापस ऊपर तार लगाना पड़ता है। करीबन 3 फीट 4 फीट तक पौधा जाता है।
जी।
तो उनको सबको ऊपर बांधना पड़ता है। सबसे ज़्यादा इसमें खर्चा आता है वो बांधने की लेबर का आता है।
जी।
क्योंकि इसमें और कोई मशीन द्वारा काम नहीं हो पाता है।
जी।
तो प्रत्येक टहनी को सुतली से ऊपर बांधनी पड़ती है, तो सुतली और लेबर का खर्चा सबसे ज़्यादा आता है। 50% में ये लेबर सुतली रहती है और 50% में बाकी दूसरा बीज, दवाइयाँ और मंडी तक जाने का खर्चा रहता है।
जी जी।
लेकिन टमाटर की खेती का ये है कि अगर मंडियाँ नज़दीक है तो ज़्यादा आसानी रहती है, क्योंकि वज़न ज़्यादा होता है तो ट्रांसपोर्टिंग के में दिक्कत आती है।
जी जी।
यदि मंडी नज़दीक है तो ट्रांसपोर्टिंग में दिक्कत नहीं आती है, तो खेती आसानी से की जा सकती है।
जी। और इसमें आप अगर जैविक खेती करना चाहें तो कौन कौन सी खादों का प्रयोग करना पड़ेगा इसमें?
जैविक खेती में तो सबसे अच्छी बात यह है कि अपन वर्मी कंपोस्ट डालें, ये खाद डालें और दवाइयों का स्प्रे नहीं करें।
जी।
लेकिन वर्तमान में अगर मौसम के हिसाब से अपन देखें तो इल्लियों का प्रकोप रहता है।
जी। जी।
दूसरी मौसमी बीमारियों का प्रकोप रहता है। तो मैंने फर्स्ट साल पूरी कोशिश की थी कि मैं जैविक खेती करूं, लेकिन अंत में जाके इल्लियों का प्रकोप और मौसमी बीमारियों का प्रकोप ज़्यादा हुआ तो मुझे अपने ये जो दवाइयाँ हैं, ये दवाइयाँ स्प्रे करनी पड़ी मजबूरन।
जी।
क्योंकि बीमारियाँ ज़्यादा आती है। इसलिए यदि मौसमी बीमारियों से बचा जा सकता है, ऐसी कोई जैविक अच्छी दवाइयाँ मिल जाए किसानों को, तो फिर जैविक खेती आसानी से हो सकती है।
जी जी जी।
लेकिन किसानों की मजबूरी रहती है कि जैविक दवाइयाँ अच्छी नहीं मिल पाती है, तो इल्ली का प्रकोप है, बीमारियों का प्रकोप, इसलिए दवाइयाँ स्प्रे करनी पड़ती है।
जी।
बाकी किसान के पास, सब किसान है, उनके पास गाय भैंस है, गोबर खूब मिलता है।
जी।
गोबर खेत में अच्छा खूब डालते हैं। वैसे हम मक्का, मूंगफली सब फसल में डालते हैं, तो सब्जियों के लिए कोई बात ही नहीं है।
जी। जी।
लेकिन अंत में जाके जो दिक्कत आती है वो बीमारियों और इल्ली की आती है।
जी।
तो हमने फिर अभी 2 साल पहले इल्ली की हमें एक जानकारी भी मिली थी कि इल्ली जो पैदा होती है वो एक मक्खी आती है।
जी। जी।
उस मक्खी के लार्वे से इल्ली पैदा होती है शायद।
जी। जी।
तो यदि उस मक्खी को कंट्रोल कर लिया जाए तो खेत में इल्ली पैदा नहीं होती है।
जी।
तो उसकी एक पैरामीट्री करके एक डिब्बियाँ आती है, उसमें एक दवाई की डिब्बी रहती है, तो उन डिब्बियों को यदि अपन खेत में लगा दें तो इल्ली वाली जो मक्खी है वो खेत में घुसते ही उसकी खुशबू से उस डिब्बी में चली जाती है, अंदर वो ख़त्म हो जाती है।
जी। जी।
तो इल्ली के लिए उससे बचा जा सकता है।
जी।
सबसे अच्छी बात यही है कि इल्ली की।
और अब जो टमाटर के आप प्लांट लगाते हैं खेत में, तो उनमें अपने जो दूरी रखते हैं प्लांट से प्लांट के बीच में और जो आप डोले डालते हैं उनके बीच में कितनी दूरी रखनी पड़ेगी?
डोले से डोले की दूरी तो करीबन 2-2.5 फीट हो जाती है।
जी।
और ऊपर अपन डोले के दोनों साइड पौधे लगाते हैं।
जी।
तो डोले के दोनों तरफ 1-1 फीट दूरी पे दोनों साइड पौधे लगते हैं।
जी। जी।
पर डोले पे दोनों लाइनें बनती है।
जी।
दोनों साइड में।
जी।
तो 1-1 फीट की दूरी पे पौधे लगते जाते हैं और डोले से डोला करीबन 2 से 2.5 फीट रहता है ताकि अंदर आसानी से घुमा जा सके।
जी। जी। इसके अलावा जो खरपतवार है इसमें, उसके निवारण के लिए तो कोई खर्चा आएगा नहीं क्योंकि मल्चिंग आपने ऑलरेडी लगा दी है।
हाँ।
इसके अलावा सिंचाई का क्या सिस्टम रहेगा इसमें?
सिंचाई तो अपन ने अंदर ड्रिप की जो नलियाँ डाल रखी है उससे सिंचाई होती रहती है।
जी,
तो मल्चिंग से यही फायदा है, खरपतवार नहीं होता है और अपने को ड्रिप लगाने लगाने से ये फ़ायदा है कि अपने को सिंचाई जब भी चाहे तब मोटर चालू कर दी, पिलाई होती रहती है, तो सिंचाई की भी अपने को एक्स्ट्रा समय देने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
और ड्रिप से ये फ़ायदा रहता है कि जब भी पाले की शिकायत हो, रात में पाला पड़ेगा तो अपन रात में मोटर चालू कर सकते हैं, तो पूरे खेत में एक साथ ड्रिप से पानी जाता है तो खेत गर्म रहता है, इससे पाले से भी फसल को बचाया जा सकता है।
जी जी जी। इसके अलावा बात करें कि जो आपने ये पूरा सिस्टम बताया है तो इसमें जो खर्चा पूरा निकाल लेते हैं उसके बाद कितना मुनाफा, जो मेन जो मुनाफा बचता है किसान के लिए वो कितना रहेगा?
सर जी देखो, मुनाफा देखा जाए तो किसान के किस्मत के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि जब मंडियों का भाव अच्छा मिल जाए तो किसान को अच्छी लागत मिल जाती है, लेकिन औसतन देखा जाए तो 1.5 से 2 लाख रुपए तो आराम से बच जाते हैं बीघे के, अगर अच्छी तरीके से हो और मुनाफा भाव अच्छा मिल जाए तो।
जी जी। जी बीघे के। जी। जी
बाकी किसान मेहनत तो सब करते ही हैं।
जी जी।
ये टमाटर की खेती का बहुत अच्छा काम है, लेकिन मंडी नज़दीक हो और भाव अच्छा मिल जाए तो बढ़िया खेती है।
जी।
इसके अलावा मैंने शिमला मिर्च की खेती भी की है, गोभी की खेती भी की है और हमने गुलाब की खेती भी खूब की है।
जी जी।
गुलाब का गुलगंद बनाकर भी हमने बेचा है।
जी।
लगभग हमने सभी तरह की खेती की है। हम खेती में हमारा पूरा परिवार इंटरेस्टेड है शुरू से ही, क्योंकि हमारे यहाँ पानी की कोई कमी नहीं है, ज़मीन की कोई कमी नहीं है, ट्रांसपोर्टिंग की कोई दिक्कत नहीं आती, साधन संपन्न हमारे पास सब है, इसलिए हम खेती में थोड़ा ज़्यादा हमारा पूरा परिवार इंटरेस्टेड है।
जी जी। जी। जी जी। तो सर का कहना है कि अगर आपके पास संसाधन की कोई कमी नहीं है और मंडी अगर पास ही है तो आप कोई भी खेती करें, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने किसान भाइयों के लिए बहुत बढ़िया और काफ़ी इजी भाषा में जो जानकारी दी है वो कहीं और नहीं मिलेगी। और आपका किसान भाइयों के लिए क्या कहना है?
मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि किसान आजकल सबके पास मोबाइल है और मोबाइल पर, यूट्यूब पर, जीमेल पर हर चीज़ की सुविधा उपलब्ध रहती है और सरकार ने भी बहुत सारी सुविधाएं दे रखी है, बहुत सारी साइट आती है, मंडियों के भाव अपन देख सकते हैं, अच्छी क्वालिटी के बीज दे सकते हैं, सोशल मीडिया से अपन जुड़ के अच्छी खेती कर सकते हैं, अच्छा भाव ले सकते हैं।
जी।
हमें ये ज़रूरी नहीं है कि हमारी पास वाली मंडी में ही हम माल बेचें, यदि अपने को कहीं बाहर अच्छा भाव मिल रहा है तो अपन बाहर बेच सकते हैं, क्योंकि हमारे पास फूल है तो हमें अहमदाबाद अच्छा भाव मिलता है तो हम अहमदाबाद बेचते हैं, जयपुर अच्छा मिलता है जयपुर बेचते हैं, उदयपुर बेचते हैं, टमाटर भी हमने बाहर भेजे थे।
जी। जी। जी।
तो अपन जो आज का युग है सोशल मीडिया का, उस पर अपन जुड़े रहकर, एक्टिव रहकर दवाइयों की, बीमारियों की, हर चीज़ की अपन जानकारी साझा कर सकते हैं, एक दूसरे से ले सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं।
जी। जी। तो बहुत बहुत धन्यवाद सर का। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और किसान भाइयों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी फूलों की खेती और टमाटर की खेती के बारे में जो सर ने बताया उनकी जानकारी पूरी तरीके से मिल सके। और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।